हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने ही channel be English tanker में। गाइस, आज जो मैं आपके लिए वीडियो लेकर आई हूँ वो है importance of yoga. ठीक है, योगा का महत्व। ठीक है, इसकी हम जानेंगे, वर्ड टू वर्ड हिंदी देखेंगे, अच्छे से इसकी translation देखेंगे और जो भी grammar की जो स्ट्रक्चर्स होंगे वो मैं आपको साथ ही साथ बताती जाऊंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Yoga is a form of exercise that originated in ancient India. Yoga है एक रूप, ऑफ मीन्स का, एक्सरसाइज होता है व्यायाम, that means जो, ओरिजिनेटेड होता है उत्पत्ति, ठीक है, मतलब कब उसका उत्पन्न हुआ, कब पैदा हुआ, ठीक है, ओरिजिनेटेड मीन्स कब आया, इन मीन्स में, एंशिएंट होता है प्राचीन, ठीक है, प्राचीन काल, इंडिया मीन्स भारत। अब इसको अच्छे से समझते हैं, ठीक है। Yoga is a form of exercise, yoga एक व्यायाम का रूप है जिसकी उत्पत्ति हुई, ठीक है, भारत के प्राचीन काल में, भारत के प्राचीन काल में जिसकी उत्पत्ति हुई, ठीक है। Many people have practised it for thousand of years. Many means बहुत लोग, हैव प्रैक्टिस्ड, कौन सा टेंस है ये? प्रेजेंट परफेक्ट, ठीक है। हैव के साथ थर्ड फॉर्म दी गई है, चुका है, चुके हैं, चुकी है, नहीं तो फिर आ है, ई है, ए है, इसकी पहचान बैठेगी वाक्य के अंत में, ठीक है। हैव प्रैक्टिस्ड मीन्स अभ्यास किया है या फिर अभ्यास कर चुके हैं, ठीक है, कोई भी सेंस आ सकती है वाक्य के अंत में, ठीक है। इट मीन्स इसका, मीन्स योगा का, फॉर मीन्स के लिए, थाउजेंड होता है हजारों, ऑफ ईयर्स मीन्स हजारों साल, ठीक है, हजारों साल के लिए लोगों ने इसका अभ्यास, बहुत लोगों ने इसका अभ्यास किया है। क्लियर है? The act of yoga consist consist of many poses known as asana that have different physical benefits. The act of yoga, सबसे पहले मैं इन हिंदी लिखूंगी, उसके बाद मैं डिस्कस करूंगी, ठीक है। द एक्ट होता है जो कार्य, ठीक है, ऑफ मीन्स का, योगा, कंसिस्ट मीन्स बनता है, ठीक है, कंसिस्ट क्या होता है? जो मिलकर बनता है। ऑफ मीन्स का, मैनी मीन्स बहुत, पोजेज होता है मुद्राएं, जो अलग अलग हम आसन करते हैं उसको पोजेस बोलते हैं, ठीक है। मुद्राएं नोन एज जानी जाती हैं एज आसना, ठीक है, आसना के रूप में। दैट जो हैव डिफरेंट फिजिकल है, डिफरेंट मीन्स अलग अलग, फिजिकल होता है शारीरिक, बेनिफिट्स होता है लाभ, ठीक है। अब इसको समझेंगे। The act of yoga, yoga का जो कार्य है वो मिलकर बनता है बहुत सारी मुद्राओं से जो कि जाने जाती हैं आसना के रूप में, ठीक है, आसन के रूप में उसको जाना जाता है। Known as that have different, जिसका है या फिर जो है जिसका अलग अलग शारीरिक लाभ है, ठीक है, different physical benefits. It is said, ये देखिए इट इज, इज के साथ सेड दिया गया है तो मीन्स ये यह कहा जाता है, पैसिव है, ठीक है, कहा जाता है, थर्ड फॉर्म लगी है इसके साथ कि if a person, if means यदि एक व्यक्ति प्रैक्टिस, ठीक है, अभ्यास करता है, करता है क्यों लिखा, लिखा प्रैक्टिस के साथ एस लगा है, प्रेजेंट इनडेफिनेट का, ठीक है। अ पर्सन प्रैक्टिस योगा, अगर योगा का अभ्यास करता है, ही और शी, ठीक है, चाहे वो गर्ल है, ठीक है, ही और शी, चाहे वो लड़का हो या फिर लड़की, will become healthier. Will means गा गे गी का सेंस आएगा वाक्य के अंत में, बिकम मीन्स होगा, ठीक है, होना मीन्स होगा, विल है तो वो क्या होगा, स्वस्थ होगा। देखिए इट इज सेड दैट, ये कहा जाता है कि यदि एक व्यक्ति अभ्यास करता है, ठीक है, व्यक्ति अभ्यास करता है, प्रेजेंट इंडेफिनेट है, ता है, ते है, ती है का सेंस आएगा क्योंकि फ-, क्योंकि इसके सब्जेक्ट के साथ क्या लगा है, फर्स्ट फॉर्म के साथ एस या एस है, ठीक है। योगा का अभ्यास करता है, चाहे वो लड़का हो या लड़की हो, तो वो क्या होगा, स्वस्थ होगा, विल बिकम हेल्दियर, ठीक है। देयरफॉर, इसलिए मेनी कंट्रीज, ठीक है, बहुत सारे जो देश हैं, कंट्रीज हैं, हैव अडॉप्टेड, अगेन देखिए कौन सा है स्ट्रक्चर, प्रेजेंट परफेक्ट, चुका है, चुकी है, चुके हैं, या फिर आ है, ई है, ए है। वाक्य के अंत में इसका सेंस आएगा। अडॉप्टेड क्या होता है, अपनाया, ठीक है, अपना चुके हैं, अडॉप्टेड होता है अपनाना, अपना चुके हैं या फिर अपना लिया है योगा को एज अ फॉर्म के रूप में ठीक है, एक्सरसाइज मीन्स व्यायाम के रूप में अपना चुके हैं। इसीलिए बहुत सारे देशों ने योगा को व्यायाम के रूप में अपना लिया है या वो अपना चुके हैं। क्लियर है? टू स्टार्ट प्रैक्टिसिंग योगा, ठीक है, टू स्टार्ट मीन्स शुरू करने के लिए, अभ्यास योगा, योगा का अभ्यास शुरू करने के लिए, to start practising yoga one must become flexible first. ठीक है, वन मस्ट मीन्स किसी को, मतलब किसी भी पर्सन को, वन, वन मस्ट मीन्स चाहिए, ठीक है, जरूर चाहिए, चाहिए क्या होना, बिकम मीन्स होना, फ्लेक्सिबल होता है लचीला, ठीक है, फर्स्ट मीन्स सबसे पहले। ये देखिए, योगा अभ्यास शुरू करने के लिए किसी को भी सबसे पहले लचीला होना चाहिए, ठीक है, one must become flexible. So plenty of exercises are available that we can try to make our body more flexible. So इसलिए प्लेंटी होता है बहुत सारी, मल्टीपल, बहुत सारी, बहुत सारे जो व्यायाम हैं आर अवेलेबल उपलब्ध हैं, ठीक है, उपलब्ध हैं, दैट जो वी कैन हम सकते हैं, कैन लगा है, सकता है, सकती आता है, ट्राई, ठीक है, कोशिश कर सकते हैं, टू मेक बनाने के लिए, आवर बॉडी अपनी, अपने शरीर को, ठीक है, मोर मीन्स ज्यादा, लचीला। अब इसको समझते हैं। <clears throat> So plenty of exercises are available कि बहुत सारे जो व्यायाम हैं वो उपलब्ध हैं जो हमें, ठीक है, जो हमें हम कोशिश कर सकते हैं अपने शरीर को ज़्यादा लचीला बनाने के लिए, ठीक है, जिन जिनका हम करके कोशिश कर सकते हैं बनाने के लिए अपने शरीर को ज़्यादा लचीला। बाय प्रैक्टिसिंग योगा डेली, ठीक है, अभ्यास करके योगा का, डेली मीन्स हर रोज, ठीक है, हर रोज योगा का अभ्यास करके we can make our body healthier. हम मेक मीन्स बनाना, बना सकते हैं, सकते हैं क्यों कैन लगा है, अपनी, अपना शरीर, हेल्दियर मीन्स स्वस्थ, ठीक है, अपने शरीर को हम और भी ज्यादा क्या बना सकते हैं, स्वस्थ बना सकते हैं। Yoga is an act that unites the body with the soul. देखिए बहुत अच्छी लाइन है। योगा जो है, योगा है एक कार्य एक कार्य है जो जोड़ता है। अब जोड़ता है क्यों आया? यूनाइट के साथ एस लगा है, प्रेजेंट इनडेफिनेट का टेंस है, तो मीन्स योगा एक कार्य है जो जोड़ता है शरीर को, ठीक है, विद मीन्स से, द सोल मीन्स आत्मा से, ठीक है। योगा एक कार्य है जो शरीर को आत्मा से जोड़ता है। It is a means through which we can attain inner peace. It is a means, यह है एक साधन, थ्रू विच जिसके द्वारा, जिसके माध्यम से हम सकते हैं, अटेन मीन्स प्राप्त, इनर मीन्स आंतरिक शांति, ठीक है। ये देखिए, इट इज अ मीन्स, यह एक साधन है जिसके माध्यम से हम आंतरिक शांति प्राप्त कर सकते हैं। क्लियर है? वी कैन, कैन के साथ फर्स्ट फॉर्म दिए है, सकता है, सकते हैं का सेंस आएगा, ठीक है। The great relaxing effect that yoga has on our mind, the great means महान, आराम, ठीक है, आराम देने वाला इफेक्ट होता है प्रभाव, दैट योगा जो योगा का है, है हैज मीन्स होना, ठीक है, कोई भी चीज होने को हैज से हम रिलेट कर सकते हैं। The great relaxing effect that yoga has on our mind, हमारे दिमाग पर, हैज इन्यूमरेबल है, इन्यूमरेबल मीन्स असंख्य, जिसे गिना ना जा सके, असंख्य हेल्थ मीन्स स्वास्थ्य, बेनिफिट्स क्या होता है, लाभ, ठीक है। The great relaxing effect that yoga has on our mind, जो योगा का बहुत ही आराम देने वाला जो प्रभाव है हमारे दिमाग पर, वो होता है, मतलब उससे होते हैं क्या, असंख्य स्वास्थ्य लाभ हमें मिलते हैं, ठीक है। Some asana is easy, some means कुछ जो आसन है आसान, इजी मीन्स आसान है, लाइक जैसे, लाइक मीन्स जैसे, द पद्मासना, जो लोग योगा करते हैं उनको नाम पता होंगे, ठीक है, और the lotus pose, lotus pose, ठीक है, ये नाम है योगा के, जो मुद्राएँ होती हैं उनके नाम है ये। कहते हैं कि सम आसना बहुत आसान है, कुछ आसन जो है वो बहुत आसान है, जैसे कि पद्मासना और लोटस पोज। वेयर एज जबकि सम आसना, कुछ जो आसन है, आर डिफ़िकल्ट, बहुत आर मीन्स हैं, मुश्किल हैं, ठीक है, कठिन है। सच एज जैसे कि द सलभ शीर्षासना, ठीक है, सलंब ये भी नाम है, सलंब शीर्ष आसना। और आगे देखते हैं, ठीक है, इसमें भी क्या है कि जैसे कुछ आसन बहुत मुश्किल हैं, जैसे कि शलभ शीर्षासना सलंब, हेड स्टैंड, ठीक है, हेड स्टैंड को भी हम शीर्षासन कहते हैं, लेकिन सिर के बल, सिर के बल जो आसन होता है, ठीक है। The aim of yoga is to connect us, जो उद्देश्य है योगा का, योगा का जो उद्देश्य है टू कनेक्ट जोड़ना, जोड़ने के लिए हमें टू आवर सेल्स खुद से, खुद से बाय एलिमिनेटिंग दूर करके, बाय मीन्स द्वारा, दूर करके एनी कोई भी नकारात्मक ऊर्जा इन आर हमारे शरीर में, ठीक है। The aim of yoga is to connect, जो योगा का जो उद्देश्य है वो जोड़ना हम, हमें हमसे, खुद से, ठीक है, किसको, नकारात्मक ऊर्जा को हमारे शरीर से दूर करके, मतलब वो हमें हमसे जोड़ता है। इट इज एडवाइज्ड, यह है, एडवाइस क्या होता है, सलाह। अब इज के साथ थर्ड फॉर्म दी गई है, पैसिव है, तो ये सलाह दी जाती है, सलाह दी जाती है कि वी मस्ट, हमें चाहिए बैठना, सिट मीन्स बैठना, हमें बैठना चाहिए, वी मस्ट सिट, हमें बैठना चाहिए ऑन द ग्राउंड, ठीक है, पृथ्वी पर या फिर फर्श पर, ग्राउंड, वाइल के समय परफॉर्मिंग करना, परफॉर्मिंग क्या होता है, करना, क्या करना, योगा, योगा करते समय हमें पृथ्वी पर बैठना चाहिए, ठीक है, ये सलाह दी जाती है। एज क्योंकि दैट, दैट वुड, ये गागेगी का सेंस आएगा, विल का पास्ट है गागेगी, ये मतलब ट्रांसफर क्या होता है, स्थानांतरण, मतलब चीज को इधर से उधर करना, उसको बोलते हैं ट्रांसफर या स्थानांतरण, ठीक है। ट्रांसफर द नेगेटिव, जो नकारात्मक ऊर्जा है टू द ग्राउंड, ठीक है, पृथ्वी की ओर।
It is advised that we must sit on the ground. ये सलाह दी जाती है कि हमें योगा करते समय पृथ्वी पर बैठना चाहिए क्योंकि ये स्थानांतरण करता है नकारात्मक ऊर्जा को पृथ्वी की ओर। ठीक है, जो हमारी नेगेटिव एनर्जी है हमारी बॉडी में, अगर हम पृथ्वी पर बैठ के करेंगे तो वो सारी उसमें समा जाएगी, स्नान, स्थानांतरण हो जाएगी। ठीक है, ट्रांसफर हो जाएगी। तो ये सलाह दी जाती है कि जमीन पर बैठकर ही योगा करना चाहिए। तो ये था paragraph of yoga, importance of yoga. I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा गाइस। तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Stay blessed always.